सवाल प्रभाजी ने हमें गुड़गाओं से भेजा है और ये कह रही है कि मेरे खर में जो विंडो और शाफ्ट है वो साउथ और साउथ वेस्ट की तरफ बना हुआ है क्या वास्तु के अनुसार ये ठीक है देखे योगिता जी ये बहुत एहम सवाल है आपको ऐसा लग रह अगर यहां पर कोई भी शाफ्ट या कोई भी ऐसी टनल आ जाती है जो कि हमें उपर कॉस्मिकल या इनर्जी से कनेक्ट करती है और अगर उसकी विंडोस को खुला रखते हैं तो दक्षण और नेरुत्यकोंड की जो एनर्जी है वो हमारे घर के अंदर अन्नेसेसरी बहुत जादा प्रवेश करने लगती है तो आप जो है अपने शाफ्ट की जो विंडोस है उनको अधिकतर बंद रखिए और जहां तक हो सके इस विंडोस को आप कवर्ड रखिए कि विजूली पता भी ना चले कि यहां कोई विंडोस है नहीं तो आपको काफी financial losses भी हो सकते हैं प हमें प्लीज पत्र डिखिए आपके पत्रों को अपने कारेक्टर में शामिल करेंगे इस प्रोग्राम में नहीं हुआ तो अगले प्रोग्राम में हम जरूर शामिल करेंगे यह हम आपसे वादा करते हैं वैशाली जी यह लेटर हमें भेजा हुआ है प्रभुदेवा नाम ह और ये कहते हैं कार का शोरूम जो है ये खोलना चाहते हैं अब इनकी समस्या ये कि अब प्लॉट खरीदना है तो वो कौन से डिरेक्शिन में मुझे खरीदना चाहिए आपका जो इंडस्ट्री है ये काफी बड़ी इंडस्ट्री है इसमें बहुत सारी चीज़ें रख होता है आप इस बात का खास ध्यान दे कि फेसिंग के इलावा जो आपकी वर्क्शॉप है जो आपका शोरूम है डारेक्टर केबिन है जो कस्टूमर लाउंज है ड्राइवर्स के बैठने का एरिया है स्पेर पार्ट्स का जो एरिया है ये आपका वास्तू के नुसार सही दिशा में आना चाहिए और इस बात का भी में ध्यान रखें कि जो आपके कार वाशिंग के लिए पानी यूज होता है वो मोर और लेस आपका नौर्थ से आए कस्टूमर लाउंज जो है वो आप नौर्थीस्ट में रख सकते हैं ड्राइवर्स का जो वेटिंग लाउं या फैक्टरी की ओनलाइन कंसल्टेंसी मैप मेकिंग या वास्तो विजित के लिए स्क्रीम पर दिये गए नंबर्स पर कॉंटेक करें